Tgt pgtbiology model paper में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए पहले क्वेश्चन को लेते हैं। खुले संवहन तंत्र में परिसंचारित द्रव कहलाता है। चलिए सोचिए और बताइए, खुले संवहन तंत्र में परिसंचारित द्रव कहलाता है, कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन सही होगा इसमें से सी, हीमोलिम्फ कहलाता है। सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। और आप लोगों ने यदि अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए। दूसरे क्वेश्चन को लेते हैं। असामान्य या अवांशिक या अविच्छिन्न लक्षणों का अचानक प्रकट होना असमान विभिन्नताएं कहलाती हैं। सोचिए और बताइए कौन सा ऑप्शन सही होगा। ऑप्शन सही होगा इसमें से डी, उत्परिवर्तन मतलब म्यूटेशन। आपको बता दें कि किसी जीव की जीन में अकस्मात जो परिवर्तन होते हैं, जो अचानक परिवर्तन होते हैं, उसे ही उत्परिवर्तन कहा जाता है। और उत्परिवर्तनवाद का सिद्धांत हुगो डी व्रीज ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्बिनिज्म या सूरजमुखी होता है। एल्बिनिज्म क्या होता है? सोचिए और बताइए। एल्बिनिज्म को रंजकहीन कहा जाता है। इसका आंसर सही होगा बी, अप्रभावी। और जो एल्बिनिज्म है ये ऑटोसोमल अप्रभावी लक्षण होता है, ऑटोसोमल अप्रभावी विकार होता है कह लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्यतः एक युग्मक में उपस्थित होते हैं। सामान्य रूप से एक युग्मक में क्या उपस्थित होते हैं? सोचिए, चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर कीजिए। आंसर सही होगा पहला, एक जीन के बहुविकल्पी। और बहुविकल्पी या बहुयुग्म विकल्पी का मतलब होता है कि जीन के विभिन्न रूप, जीन के विभिन्न रूपों को बहुयुग्म विकल्पी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राक शुक्राणु का शुक्राणु में परिवर्तन होता है किसके द्वारा? प्राक शुक्राणु का शुक्राणु में परिवर्तन होता है, तो कौन सा आंसर सही होगा? आंसर सही होगा इसमें से पहला, शुक्र कायांतरण द्वारा। और जो शुक्र जनन द्वारा लिखा गया है, शुक्राणुओं के निर्माण की क्रिया शुक्र जनन कहलाती है। और जो युग्मक जनन है ये शुक्राणु जनन और अंडाणु जनन को सम्मिलित रूप से युग्मक जनन कहा जाता है। यानी युग्मक जनन दो प्रकार का होता है, शुक्राणु जनन और अंडाणु जनन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पॉलीस्ट्रस स्तनधारी हैं।
पॉलीएस्ट्रस स्तनधारी बताना है। तो जो घोड़ा है, घोड़ा एक पॉलीस्ट्रस स्तनधारी होता है, यानी घोड़ा प्रजाति हो जाएगी। डी वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूक्लिक अम्ल का वह खंड जो रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल के साथ युग्मित होता है क्या कहलाता है? सोचिए और बताइए। रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल के साथ युग्मित होता है, जुड़ता है, उसे क्या कहा जाता है? तो आंसर सही होगा इसमें से प्रोब कहा जाता है, प्रोब। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में एल्कोहल का ऑक्सीकरण मुख्यतः किसके द्वारा होता है? एल्कोहल का ऑक्सीकरण पूछा गया है किसके द्वारा होता है। वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए ताकि अच्छे से अच्छे क्वेश्चन आपके लिए ला सकें। आंसर इसमें सही होगा डी, यकृत द्वारा या लीवर के द्वारा। आपको बता दें कि शरीर में एल्कोहल का ऑक्सीकरण लीवर या यकृत के द्वारा होता है और एल्कोहल की अधिकतम मात्रा के सेवन से यकृत में एसिटल्डिहाइड का निर्माण होता है और यकृत कठोर हो जाता है, कड़ा हो जाता है। इस अवस्था को यकृत सिरोसिस कहा जाता है, यकृत सिरोसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा रोग एलर्जी क्रियाओं द्वारा होता है? एलर्जी क्रियाओं द्वारा होने वाले रोग का नाम बताना है, सोचिए और बताइए। तो इसका आंसर सही होगा सी, आस्थमा। आपको बता दें कि आस्थमा एलर्जी क्रिया के द्वारा होता है और धूल के कण हैं, पराग कण हैं, धुआं, ये मुख्य एलर्जन होते हैं और आस्थमा में श्वास नली सक्रिय हो जाती है और सांस लेने में कठिनाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के प्रति स्खलन में कितने शुक्राणु उपस्थित होते हैं? यानी जब मनुष्य एक बार वीर्य निकालता है तो उतने वीर्य में कितने शुक्राणु पाए जाते हैं, ये पूछा गया है। मतलब वीर्य की लगभग तीन एम एल मात्रा में एक बार में लगभग में तीन एम एल निकलता है, तो तीन एम एल में कितने शुक्राणु होंगे? तो 300 मिलियन शुक्राणु पाए जाते हैं, 300 मिलियन, और एक मिलियन में 10 लाख होता है, तो 300 मिलियन में सोचे कितने शुक्राणु उपस्थित होंगे। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा टेम्पोरल लोब में नहीं पाया जाता है? सोचिए और बताइए। टेम्पोरल लोब में कौन सा नहीं पाया जाता है?
वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए। आंसर सही होगा इसमें से सी, ब्रोका क्षेत्र। जो ब्रोका क्षेत्र है ये नहीं पाया जाता। आपको बता दें कि ब्रोका क्षेत्र अग्रस्थ लोब में पाया जाता है, अग्रस्थ लोब में, जबकि जो टेम्पोरल लोब है इसमें घ्राण संवेदी क्षेत्र, श्रवणग्राही क्षेत्र और वर्णिक क्षेत्र पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में अवशेष आयतन की कितनी औसतन मात्रा फेफड़ों में शेष रहती है? कितनी मात्रा शेष रहती है? सोचिए और बताइए। 2600 मिलीलीटर, 3 से 4.5 मिलीलीटर, 1000 मिली, 1500 मिली। आंसर सही होगा इसमें से डी, 1500 मिलीलीटर। नेक्स्ट, केंद्रिका में किसका संश्लेषण होता है? केंद्रिका के अंदर किसका संश्लेषण माने क्या बनता है? तो आंसर सही होगा इसमें से सी वाला, राइबोसोम का निर्माण होता है। नेक्स्ट, राइबोसोम्स के संबंध में निम्न में से कौन सा विकल्प सही नहीं है? राइबोसोम्स के संबंध में कौन सा विकल्प सही नहीं है बताना है। सोचिए और बताइए कि इसमें से कौन सा विकल्प सही होगा। आंसर सही होगा इसमें से सी, क्लोरोप्लास्ट एवं माइटोकॉन्ड्रिया में अनुपस्थित। जबकि क्लोरोप्लास्ट और माइटोकॉन्ड्रिया में राइबोसोम पाए जाते हैं, लेकिन इसमें कहा गया है नहीं पाए जाते, अनुपस्थित होते हैं, इसीलिए यह विकल्प सही होगा, क्योंकि क्वेश्चन में कहा गया कौन सा विकल्प सही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्तिका संयोजी ऊतक जोड़ते हैं। गर्तिका संयोजी ऊतक किसको जोड़ते हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से सी, पेशियों को आवरण से जोड़ते हैं, पेशियों को आवरण से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वॉकमैन कैनाल कहाँ पाई जाती है? वॉकमैन कैनाल कहाँ पाई जाती है बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, सोचिए और बताइए। जो वॉकमैन नलिकाएं हैं और हैवर्सियन नलिकाएं हैं या नलिया स्तनधारी हैं, ये अस्थियों में पाई जाती हैं, हड्डियों में, यानी अस्थि सही होगा पहला वाला ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीमोग्लोबिन है, हीमोग्लोबिन क्या है? चार ऑप्शन आपके सामने दिए गए हैं, एक ऑप्शन सही है।
सोचिए और बताइए। तो आंसर सही होगा पहला, हीमोग्लोबिन मनुष्य के रुधिर में ऑक्सीजन वाहक का कार्य करता है। जो हीमोग्लोबिन है ये ऐसा रुधिर वर्णक है जो रक्त का रंग लाल भी करता है और ऑक्सीजन का परिवहन भी करता है, आरबीसी में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेप्सिनोजन का स्रावण होता है। पेप्सिनोजन का स्रावण कहा गया है। पेप्सिनोजन का स्रावण, आंसर सही होगा इसमें से पहला, चीफ या रॉक कोशिकाओं के द्वारा पेप्सिनोजन का स्रावण होता है। बता दें कि पेप्सिनोजन का स्रावण आमाशय के फंडिक भाग में, जो आमाशय है, आमाशय के फंडिक भाग में पाई जाने वाली जठर ग्रंथियों की जाइमोजन या पेप्टिक चीफ कोशिकाओं द्वारा होता है। जाइमोजन या पेप्टिक चीफ कोशिकाओं के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेंडन और लिगामेंट होते हैं। टेंडन और लिगामेंट, आंसर कौन सा सही होगा? आंसर सही होगा इसमें से बी, टेंडन और लिगामेंट संयोजी ऊतक होते हैं। बता दें कि टेंडर और कंडरा श्वेत तंतुमय संयोजी ऊतक हैं और यह सघन रेशेदार संयोजी ऊतक के अंतर्गत आते हैं। और आपको बता दें इनका कार्य पेशियों को अस्थियों से जोड़ना तथा अस्थियों को अस्थियों से जोड़ना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंतु जिनमें युवा अवस्था में द्विपार्श्विक सममिति तथा वयस्क अवस्था में पेंटामेरस त्रिज्या यानी अरीय सममिति किस संघ के सदस्य होते हैं? युवावस्था में द्विपार्श्विक सममिति पाई जाती हो, वयस्क अवस्था में अरीय सममिति पाई जाती हो, ऐसे सदस्य किस संघ में पाए जाते हैं पूछा गया है। इसका आंसर सही होगा सी, इकाइनोडर्मेटा संघ के सदस्य। वयस्क अवस्था में पेंटामेरस त्रिज्या होती है और युवा अवस्था में द्विपार्श्व सममित होती है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन संघ सीलेंट्रेटा का सदस्य नहीं है? इनमें से कौन सा ऐसा जंतु है जो संघ सीलेंट्रेटा का नहीं है? अभी तक यदि आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए। तो आंसर सही होगा इसमें से सी, समुद्री खीरा। तो समुद्री खीरा किस संघ का है? तो इकाइनोडर्मेटा संघ का है, जबकि समुद्री पंखा या समुद्री फैन और समुद्री पंख तथा सी पेन ये सब संघ सीलेंट्रेटा के सदस्य हैं, लेकिन समुद्री खीरा इकाइनोडर्मेटा संघ का सदस्य है। नेक्स्ट, निम्नलिखित वाक्यों में से सामान्य मनुष्य के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? इनमें से कौन सा कथन असत्य है बताना है, वो भी सामान्य मनुष्य के लिए।
सोचिए और बताइए। तो आंसर इसमें कौन सा सही होगा? आंसर सही होगा इसमें से सी, लार का स्रावण छह जोड़ी लार ग्रंथियों द्वारा होता है। अब क्वेश्चन में कहा गया था कि असत्य कौन सा है, तो असत्य यही है कि लार का स्रावण छह जोड़ी लार ग्रंथियों के द्वारा होता है, जबकि ऐसा नहीं है। मनुष्य की मुख गुहा में तीन जोड़ी लार ग्रंथियां केवल पाई जाती हैं, छह जोड़ी नहीं, केवल तीन जोड़ी, जो मुख गुहा में लार स्रावित करती हैं और उनके नाम है पैरोटिड ग्रंथियां, सबलिंगुअल ग्रंथियां और मैक्सिलरी ग्रंथियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तनधारियों में होता है। स्तनधारियों में क्या होता है? सोचिए और बताइए। आंसर सही होगा इसमें से बी, विकसित मस्तिष्क स्तनधारियों में होता है। विकसित मस्तिष्क, आपको बता दें कि स्तनधारियों में मस्तिष्क अधिक विकसित होता है और मनुष्य के मस्तिष्क को तीन भागों में बांटा गया है, अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क और पश्च मस्तिष्क। अगर मस्तिष्क के बारे में पूरी संपूर्ण जानकारी चाहते हैं तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केचुए के शरीर का रंग किस वर्णक के कारण भूरा होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, केचुए के शरीर का रंग किस वर्णक के कारण भूरा होता है? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला, पोरफायरिन वर्णक के कारण भूरा होता है। आपको बता दें कि पोरफायरिन वर्णक की उपस्थिति के कारण केचुए की जो त्वचा होती है उसका रंग भूरा या ब्राउन कलर का होता है और यह केचुए के शरीर को तेज धूप से बचाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीलोम ब्लास्टोसील से व्युत्पत्ति सीलोम गुहा को कहा जाता है, क्या कहते हैं? सोचिए और बताइए क्या कहा जाता है। आंसर कौन सा इसमें सही होगा? तो आंसर सही होगा इसमें से डी, कूट गुहा कहा जाता है या असत्य गुहा कहा जाता है। नेक्स्ट, गैसीय परिवहन के दौरान परासरणीय संतुलन को सामान्य बनाए रखने के लिए क्लोराइड आयनों का प्लाज्मा से लाल रुधिराणुओं में विसरित होना क्या कहलाता है? क्लोराइड आयनों का प्लाज्मा से लाल रुधिराणुओं में विसरित होना क्या कहलाता है?
तो आंसर सही होगा इसमें से डी, सी ओ टू परिवहन कहलाता है। आपको बता दें कि श्वसन क्रिया में या रेस्पिरेशन क्रिया में सी ओ टू रुधिर में प्रवेश करने के बाद जल से संयोग करके कार्बनिक अम्ल का निर्माण करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एपिथेलियम ऊतक की अंतस्थ सतह को संयोजी ऊतक से युग्मित या जोड़ने वाली अकोशिकीय सतह को क्या कहते हैं? एपिथेलियम ऊतक है, उसकी अंतस्थ सतह को संयोजी ऊतक से जोड़ने वाली अकोशिकीय सतह का नाम बताना है। आंसर सही होगा इसमें से डी, बेसमेंट कला कहलाता है, या बेसमेंट कला को हिंदी में आधार झिल्ली कहा जाता है। आपको बता दें कि उपकला ऊतक जो है, जो एपिथेलियम ऊतक है, इसकी कोशिकाएं आपस में सटी रहती हैं और इसीलिए सटी होने के कारण उनमें अंतराकोशिकीय पदार्थ बहुत कम होता है या कहें कि होता ही नहीं है, और कोशिकाओं का आधारी भाग एक पतली सजीव झिल्ली पर स्थित होता है। उसी झिल्ली को आधार झिल्ली कहा जाता है या बेसमेंट कला कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सत्य मीन है? सोचिए और बताइए, सत्य मीन का नाम बताना है। तो डॉग फिश अथवा कुत्ता मछली एक सत्य मछली है, सत्य मीन है। और आपको बता दें, डॉग फिश अथवा कुत्ता मछली को स्कोलियोडॉन के नाम से भी जाना जाता है और ये पिसीज वर्ग के अंतर्गत आता है। और पिसीज वर्ग में उपवर्ग अगर पूछा जाए तो कॉन्ड्रिक्थीज उपवर्ग का सदस्य है। और जेलीफिश, कैटल फिश ये सीलेंट्रेट हैं, सीलेंट्रेटा संघ के जंतु हैं जेलीफिश और कैटल फिश। जबकि जो तारामीन है ये इकाइनोडर्मेटा संघ का सदस्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेटाबोली फिनोमिनन प्रदर्शित होता है। सोचिए और बताइए, मेटाबोली फिनोमिनन प्रदर्शित होता है किसमें या किसके द्वारा? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला, युगलिना के द्वारा मेटाबोली फिनोमिनन प्रदर्शित होता है। आपको बता दें, फिनोमिनन मेटाबोली एक रिगलिंग प्रकार की प्रचलन विधि है। प्रचलन विधि यानी चलने की विधि है, जिसमें संकुचन और प्रसार की एक तरंग शरीर के एक सिरे से दूसरे सिरे तक प्रसारित होती है, जिससे वो चलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस हार्मोन के अभाव से महिलाओं में अस्थियों या अस्थियां मुलायम और कमजोर हो जाती हैं? ऐसा कौन सा हार्मोन है जिसके अभाव से जो महिलाएं होती हैं, जो स्त्रियां होती हैं, उनकी अस्थियां मुलायम और कमजोर हो जाती हैं? सोचिए और बताइए, इनमें से ऐसा कौन सा हार्मोन है?
यदि आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिए। आंसर सही होगा इसमें से D, oestrogen hormone. Next question है, रेडियस नामक अस्थि उपस्थित होती है। रेडियस नामक जो हड्डी है ये कहाँ उपस्थित होती है, किसमें पाई जाती है? भुजाओं में, पैरों में, श्रोणि मेखला में, इनमें से कोई किसी में नहीं। तो आंसर सही होगा इसका पहला, भुजाओं में उपस्थित होती है। आपको बता दें कि मानव की प्रत्येक भुजा में, प्रत्येक हाथ में एक ह्यूमरस, एक रेडियस, एक अल्ना, आठ कार्पल्स और पांच मेटाकार्पस एवं पांच अंगुलिकाएं होती हैं या पाई जाती हैं। नेक्स्ट, निमेटोब्लास्ट पाए जाते हैं। निमेटोब्लास्ट किस में पाए जाते हैं? कौन सा आंसर सही होगा? तो इसमें आंसर सही होगा पहला, एक्टोडर्म में निमेटोब्लास्ट पाए जाते हैं। और आपको बता दें, निमेटोब्लास्ट को निडोब्लास्ट के नाम से भी जाना जाता है। ये दंश कोशिकाएं होती हैं, दंश कोशिकाएं। इनके आधार पर संघ सिलेंट्रेटा को निडेरिया भी कहा जाता है, क्योंकि निडोब्लास्ट हैं, दंश कोशिकाएं होती हैं, इसलिए इसे निडेरिया के नाम से भी जाना जाता है। और ये कोशिकाएं अत्यंत संवेदी होती हैं, जो अपने शिकार यानी अपने शिकार को हानि पहुंचा सकती हैं और अपने शरीर को बचाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में किस प्रकार के दंत पाए जाते हैं? मनुष्य में पाए जाने वाले दांतों के प्रकार को बताना है, सोचिए और बताइए। दांतों पर फुल वीडियो मेरे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग चाहें तो जाकर के देख सकते हैं। चित्र सहित अच्छी तरह से सरल भाषा में समझाया गया है। इसका आंसर सही होगा बी, गर्तदंती होते हैं। आपको बता दें, जो अग्रदंती है ये दांत जबड़ों की अस्थियों में स्वतंत्र सतह से लगे होते हैं, उन्हें अग्रदंती कहा जाता है। जैसे मेढक है, सार्क है, इसमें अग्रदंती प्रकार के दांत पाए जाते हैं। जो गर्तदंती है, जबड़ों में दांत अस्थियों में सॉकेट में धंसे रहते हैं, जैसे मगरमच्छ है और स्तनधारी वर्ग के प्राणी जैसे मनुष्य वगैरह है। इसी प्रकार से जो बहुदंती है, ये दांत जीवन काल में अनेक बार प्रतिस्थापित होते हैं, कई बार निकलते रहते हैं, उसे बहुदंती कहा जाता है, जैसे मछलियों में, मेढक में। और जो एक दंती है, जीवन काल में केवल एक बार निकलते हैं, जैसे प्लेटिपस व्हेल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉकरोच में लार्वा एवं निम्फ लक्षणों का नियंत्रण होता है। लार्वा एवं निम्फ लक्षणों का नियंत्रण किसके द्वारा होता है?
तो आंसर सही होगा इसमें से डी, जुवेनाइल हार्मोन के द्वारा होता है। आपको बता दें कि कीटों में जुवेनाइल हार्मोन कार्पोरा एलेटा द्वारा उत्पन्न होता है, कार्पोरा एलेटा के द्वारा, और जुवेनाइल लक्षणों के विकास के लिए उत्तरदायी होता है। और लार्वा अवस्था के दौरान यह हार्मोन प्रमुखता से पाया जाता है, मुख्य रूप से पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कॉन्ड्रिक्थीज में किस प्रकार के शल्क पाए जाते हैं? सोचिए और बताइए, कॉन्ड्रिक्थीज में किस प्रकार के शल्क पाए जाते हैं? तो इसका आंसर सही होगा सी, प्लेकॉइड प्रकार के पाए जाते हैं। और इन शल्कों के कारण ही इनकी त्वचा रूक्ष हो जाती है, रफ हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटे लिपिड में घुलनशील अणु कोशिका झिल्ली के माध्यम से तेज गति से विसरित होते हैं, परंतु जलरागी पदार्थों की गति कुछ वाहकों द्वारा सुगम बनाई जाती है जो रासायनिक रूप से होते हैं। क्या होते हैं? सोचिए और बताइए। आंसर सही होगा इसमें से पहला प्रोटीन्स होते हैं, प्रोटीन्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शुक्राणु के किस भाग में एंजाइम पाए जाते हैं? जो शुक्राणु होता है उसके किस भाग में एंजाइम पाए जाते हैं? अगर आप लोग शुक्राणु की पूरी संरचना जानना चाहते हैं तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। और इसमें आंसर सही होगा डी, एक्रोसोम भाग में। आपको बता दें कि स्तनधारियों का जो शुक्राणु है इसमें शीर्ष, ग्रीवा, मध्यकाय तथा पुच्छ इतने सारे भाग पाए जाते हैं। और शुक्राणु के शीर्ष भाग में एक्रोसोम नामक संरचना सबसे आगे की तरफ होती है, जिसमें जल अपघटनीय एंजाइम पाए जाते हैं। और ये एंजाइम निषेचन के समय शुक्राणु को अंडाणु में घुसने में सहायता करते हैं, यानी अंडे को भेदने में हेल्प करते हैं ये एंजाइम। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, मनुष्य में प्रकुंचन एवं अनुशिथिलन दाब यानी सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक प्रेशर का मान कितना होता है? मैंने ब्लड प्रेशर वाले लेक्चर में इसको समझाया था कि मनुष्य का प्रकुंचन एवं अनुशिथिलन दाब यानी सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक प्रेशर 120/80 एम एम एच जी होता है। आपको बता दें कि रुधिर के प्रवाह धमनियों की लचीली भित्ति पर लगने वाला दाब, जो रुधिर का प्रवाह है, इसके प्रवाह से धमनियों की लचीली भित्ति पर जो दाब लगता है उसे ही रुधिर दाब कहा जाता है या ब्लड प्रेशर कहा जाता है। और एक सामान्य वयस्क मनुष्य का प्रकुंचन रक्त दाब 120 एम एम एच जी, इसी प्रकार से अनुशिथिलन रुधिर दाब यानी डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर अस्सी एम एम एच जी होता है। और रुधिर दाब का मापन स्फैग्मोमैनोमीटर नामक यंत्र के द्वारा किया जाता है, स्फैग्मोमैनोमीटर यंत्र से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन तंत्रिका कोशिका के द्विध्रुवण या डीपोलराइजेशन की अवस्था को प्रदर्शित करता है? सोचिए और बताइए। आंसर सही होगा इसमें से पहला, आयन चैनल द्वारा Na प्लस भीतर प्रवेश करते हैं। नेक्स्ट, मिलर द्वारा प्रयोग में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग नहीं किया जाता था? किसका प्रयोग नहीं किया जाता था? तो O2 का, ऑक्सीजन का, पहला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट, मैल्पीघियन नलिकाएं प्रमुख उत्सर्जी अंग होती हैं। किस संघ के जंतुओं में या किस संघ में मैल्पीघियन नलिकाएं प्रमुख उत्सर्जी अंग होती हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से डी, आर्थ्रोपोड्स में मैल्पीघियन नलिकाएं प्रमुख उत्सर्जी अंग होती हैं। और इसी प्रकार से जो नेफ्रीडिया हैं, जो वृक्क होते हैं, ये एनिलिड्स में प्रमुख उत्सर्जी अंग होते हैं, एनिलिड्स में। इसी प्रकार जो प्लेटीहेलमिन्थीज है, इसमें ज्वाला कोशिकाएं या फ्लेम सेल्स उत्सर्जी अंग होते हैं। और इसी प्रकार से जो मकड़ियां होती हैं, इनमें कॉक्सल ग्रंथि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपरा द्वारा स्रावित हार्मोन है। सोचिए और बताइए, अपरा द्वारा कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? तो आंसर सही होगा इसमें से B, H C G. H C G अपरा के द्वारा स्रावित हार्मोन होता है। आपको बता दें कि गर्भावस्था के दौरान जो अपरा है अथवा जो प्लेसेंटा है, ये इसके द्वारा माता एवं गर्भस्थ शिशु के बीच में आदान प्रदान के लिए अपरा होती है। और अपरा से oestrogen, progesterone, human chorionic gonadotropic hormone यानी एच सी जी, इसका पूरा नाम क्या है? Human chorionic gonadotropic hormone, relaxin hormone, ये सभी अपरा के द्वारा स्रावित होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थानिक पादप बीमारी का उदाहरण है। स्थानिक पादप बीमारी का उदाहरण कौन सा है? तो आलू की लेट ब्लाइट बीमारी स्थानिक पादप बीमारी का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? इनमें से कौन सुमेलित है? बाकी सब गलत हैं, एक कोई सही है। तो आंसर सही होगा इसमें से पहला एपीकल्चर मधुमक्खी, यानी जो एपीकल्चर है ये शहद व मोम के उत्पादन के लिए मधुमक्खी पालन है एक तरह से। और जो पिसीकल्चर है ये तालाबों, कृत जलाशयों इत्यादि में मछली पालन से संबंधित है। और जो सेरीकल्चर है,
इसमें से जो सेरीकल्चर है ये रेशम कीट पालन से संबंधित है। सेरीकल्चर रेशम कीट पालन से संबंधित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मानव में अवशेषी अंग नहीं है?
कौन सा मानव में अवशेषी अंग नहीं है? सोचिए और बताइए। इसका आंसर सही होगा बी, नाखून अवशेषी अंग नहीं है, जबकि पुच्छ कशेरुका, निमेशक पटल, कृमिरूप परिशेषिका ये मानव के अवशेषी अंग हैं, लेकिन नाखून अवशेषी अंग नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुप्फर कोशिकाएं उपस्थित होती हैं। कुप्फर कोशिकाएं किस में उपस्थित होती हैं? तो आंसर सही होगा इसका पहला, यकृत अथवा लीवर में कुप्फर कोशिकाएं पाई जाती हैं। और ये जो कुप्फर कोशिकाएं होती हैं ये भक्षण कोशिकाएं हैं एक प्रकार, एक तरह की, और क्षतिग्रस्त आरबीसी, डब्ल्यूबीसी व जीवाणुओं का भक्षण करती हैं, इसलिए इनको भक्षण कोशिकाएं कहा जाता है कुप्फर कोशिकाओं को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शशक में वृषण के सिरे पर स्थित एपिडिडाइमिस का शीर्ष कहलाता है। जो शशक होता है इसका जो टेस्टिस है उसके एक सिरे पर स्थित एपिडिडाइमिस का शीर्ष क्या कहलाता है? तो आंसर सही होगा इसमें से डी, कैपुट एपिडिडाइमिस कहलाता है, कैपुट एपिडिडाइमिस। नेक्स्ट, एस्केरिस की देह गुहा होती है। एस्केरिस की देह गुहा कूट प्रगुहा होती है। नेक्स्ट, मोलस्का में नेत्र एक वृत्त पर उपस्थित होते हैं जिसे कहते हैं। तो संघ मोलस्का में जीव का प्रत्येक नेत्र जो होता है वो ठूंठ के समान एक वृंत पर होता है जिसे ओमेटोफोर कहा जाता है। सी वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैलपीघियन नलिकाएं हैं। मैलपीघियन नलिकाएं क्या कार्य करती हैं, क्या होती हैं? आंसर सही होगा पहला, कीटों के उत्सर्जी अंग होते हैं। नेक्स्ट, रुधिर के स्कंदन या स्पंदन हेतु आवश्यक विटामिन है। रुधिर के स्पंदन हेतु या स्कंदन हेतु आवश्यक विटामिन के होती है। नेक्स्ट, छोटी मछलियां शार्क के निचले भाग से चिपक कर अपना पोषण प्राप्त करती हैं, इस प्रकार का संबंध कहलाता है। इस प्रकार का संबंध क्या कहलाता है? तो आंसर सही होगा बी, सहभोजिता कहलाता है। आपको बता दें सहभोजिता विभिन्न जातियों के सदस्यों के मध्य ऐसा संबंध है जिसमें एक जीव को लाभ लेकिन दूसरे जीव को कोई हानि नहीं होती है, यानी दोनों में से किसी को भी हानि नहीं होती है, एक को लाभ हो जाता है, इसे ही सहभोजिता कहा जाता है। इस पर मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, प्रतिजीविता पर भी, परभक्षण पर भी, परजीविता पर भी, आप चाहें तो देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से ऑर्निथीन चक्र के घटक हैं? ऑर्निथीन चक्र के घटक बताना है कौन से हैं।
आंसर सही होगा इसमें से B ornithine, citrulline, arginine. Next question है, प्रोटोजोवन जीव अमीबा में संकुचनशील धानी का कार्य है। संकुचनशील धानी का कार्य परासरण नियमन होता है। नेक्स्ट, टर्बिलियंस होते हैं स्वतंत्र जीवी। टर्बिलेरियंस होते हैं स्वतंत्र जीवी चपटे कृमि। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से निवही कीट है। निवही कीट कौन सा है? आंसर सही होगा इसमें से सी, दीमक एक निवही कीट या कॉलोनिकल इंसेक्ट होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा उद्विकास का सर्वाधिक विश्वसनीय प्रमाण है? उद्विकास का सबसे अधिक विश्वसनीय प्रमाण बताना है तो आंसर सही होगा इसमें से ए, जीवाश्म होता है। और आपको बता दें कि ये जीवाश्म अवसाद या बर्फ में दबे हुए संपूर्ण जीव से उसके कुछ भाग या विलुप्त जीवों के कुछ छाप के रूप में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेढक के हृदय में हृदय पेशियां कुछ तंतुओं द्वारा निर्मित होती हैं जिन्हें कहते हैं। जो हृदय पेशियां हैं मेढक के हृदय की भित्ति जो होती है वो एपिकार्डियम और मायोकार्डियम तथा एंडोकार्डियम के द्वारा बनी होती है। और हृदय पेशियों के तंतु तीन प्रकार के होते हैं, नोडल तंतु, ट्रांजिशनल तंतु और पुरकिंजे तंतु। इसलिए इसमें आंसर सही होगा पुरकिंजे तंतु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिस्टोमा का मध्यस्थ पोषी है। सिस्टोमा पर पूरा वीडियो मेरे चैनल में अपलोडेड है, घोंघा की लाइफ साइकिल अपलोडेड है, आप लोग चाहें तो जाकर के देख सकते हैं, समझ सकते हैं। इसके आंसर से होगा पहला घोंघा। नेक्स्ट, स्पंजों में कौन सी कोशिकाएं अन्य प्रकार की कोशिकाओं को जन्म देने में समर्थ होती हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से डी, आर्कियोसाइट्स कोशिकाएं। ये रीजनरेशन वाली कोशिकाएं होती हैं जो पुनर्भवन की क्षमता रखती हैं, कह लीजिए। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसमें ऊतक विभेदन पाया जाता है? ऊतक विभेदन किसमें पाया जाता है? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला ब्रायोफाइटा में ऊतक विभेदन पाया जाता है। नेक्स्ट, घुमक्कड़ फर्न किसे कहा जाता है? घुमक्कड़ फर्न के नाम से किसे जाना जाता है? तो आंसर सही होगा इसमें से बी, एडियंटम को घुमक्कड़ फर्न के नाम से जाना जाता है और इक्विसिटम को पाइप या हॉर्स टेल के नाम से जाना जाता है और सिलेजिनेला को क्लब मास के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मटर का पौधा किस कुल का सदस्य है?
मटर का पौधा किस कुल का सदस्य है बताना है। तो आंसर सही होगा इसमें से सी, लेग्यूमिनोसी कुल का, या फेबेसी कुल का हो चाहे लेग्यूमिनोसी कुल का हो। नेक्स्ट, अंडाशय इंफीरियर होता है। देखिए जो अनार होता है इसमें अंडाशय इंफीरियर होता है, जो सूर्यमुखी होती है इसमें अंडाशय इंफीरियर होता है, और जो गाजर होती है इसमें भी अंडाशय इंफीरियर होता है। नेक्स्ट, जब पुष्प नियमित एवं सममित अरीय होते हैं तब पुष्प की वह स्थिति क्या कहलाती है? आंसर सही होगा इसमें से डी, त्रिज्या सममित कहलाती है। नेक्स्ट, तापानुवर्ती या तापानुकुंचनी गति संबंधित है। आंसर सही होगा पहला, अधिक ताप से संबंधित है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस पादप हार्मोन द्वारा फल, पुष्प एवं पत्तियों के विलगन का नियंत्रण तथा फलों का परिपक्वन प्रेरित किया जाता है? ऐसा कौन सा पादप हार्मोन है? तो इथाइलिन है। नेक्स्ट, अल्प प्रदीप्तिकाली पादपों में पुष्पन नहीं होगा यदि अंधकार अवधि को निम्नलिखित में से एक के द्वारा अल्प अवधि के लिए भी बाधित कर दिया जाए तो। आंसर सही होगा डी, लाल प्रकाश। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन पौधों में एक मुख्य प्रकाश संश्लेषी पथ है? आंसर सही होगा पहला सी थ्री, और जो सी थ्री चक्र है इसकी खोज कैल्विन एवं बेंसन ने की थी, कैल्विन एवं बेंसन ने। और सी थ्री चक्र का प्रथम उत्पाद फास्फोग्लिसरिक अम्ल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस जीवाणु द्वारा भूमि में अमोनिया का नाइट्राइट में ऑक्सीकरण किया जाता है? तो आंसर सही होगा इसमें से डी, नाइट्रोमोनास भूमि में अमोनिया का नाइट्राइट में ऑक्सीकरण के लिए एक मुख्य एजेंट होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन आहरित विशाल कोशिकाओं का समूह इडियोब्लास्ट कहलाता है? तो आंसर सही होगा बी, मृदुतक कोशिकाएं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युक्तांडपी अंडाशय पाया जाता है। तो युक्तांडपी अंडाशय में एक से अधिक अंडप होते हैं या कह लीजिए कि दो से अधिक, और युक्तांडपी जायांग में अंडपों के तट मिलकर एक कोष्ठ बनाते हैं। तो सरसों में युक्तांडपी अंडाशय पाया जाता है। नेक्स्ट, पक्सीनिया ग्रेमिनिस ट्रेटेसी हेतु निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक उपयुक्त विकल्प है? सबसे अधिक उपयुक्त विकल्प कौन सा है?
आंसर सही होगा बी, भिन्नाश्रयी या हेट्रोएसियस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकल जीन जब एक से अधिक गुणों का निर्धारण या नियमन करे तब जीन कहलाती है। आंसर सही होगा इसमें से सी, बहुप्रभावी जीन कहलाती है। नेक्स्ट, कपलिंग एवं रिपल्सन परिकल्पना के प्रतिपादक। कपलिंग एवं रिपल्सन परिकल्पना के प्रतिपादक बेटसन है। और आपको बता दें कि होंगो डिवीज उत्परिवर्तनवाद सिद्धांत के प्रतिपादक हैं और जो लास्ट वाला है ये आंखों के सफेद रंग के जीन का निर्धारण इन्होंने किया था। नेक्स्ट, कोशिकाओं की आवश्यकता अनुसार उपस्थित जीनों द्वारा प्रोटीन संश्लेषण हेतु तो प्रारंभीकरण और समापन बंद विराम होने की क्रियाविधि कहलाती है। जीन नियमन कहलाती है। कास्मिड होता है। कास्मिड क्या है? तो आंसर सही होगा इसमें से डी, कॉपी निर्माण हेतु जीवाणु की प्रत्यारोपित डीएनए खंड कास्मिड कहलाता है। समापन जीन तकनीक कारक होती है। सोचिए और बताइए। समापन जीन तकनीक कारक एक संतति बाद बीज जमने या अंकुरण की असफलता की। नेक्स्ट, कवक मूल संबंध पौधों के लिए किस कारण लाभदायक होता है? कवक मूल संबंध पौधों के लिए किस कारण लाभदायक होगा? तो भूमि से खनिज लवणों के अवशोषण को बढ़ाने में। नेक्स्ट, मानव इंसुलिन के दो पॉलीपेप्टाइड आपस में किसके द्वारा संयोजित होते हैं? तो आंसर सही होगा इसमें से सी, डाइसल्फाइड सेतु के द्वारा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्लाज्मिड का अभिलक्षण नहीं है? प्लाज्मिड का अभिलक्षण कौन सा नहीं है? तो आंसर सही होगा इसमें से सी, एकल रज्जुकीय। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? इनमें से कौन सा ऐसा कथन है जो सत्य नहीं है? आंसर सही होगा डी, बहुत सारी जातियों के परागकण एक पुष्प के वर्तिकाग्र पर अंकुरित हो सकते हैं, परंतु उसी जाति के परागकणों की केवल एक परागनलिका वर्तिकाग्र में आगे बढ़ती है। ये सत्य नहीं है। नेक्स्ट, एविना वक्रता किसके जैव आमापन के लिए प्रयुक्त होती है?
तो आंसर सही होगा इसमें से बी आई ए ए के समापन के लिए। ये एक पादप ऑक्सिन हार्मोन है। आई ए ए क्या है? पादप ऑक्सिन हार्मोन है। इसका पूरा नाम एंडोल एसिटिक एसिड होता है। निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना में नहीं पाया जाता है? पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना में कौन सा लक्षण नहीं पाया जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, पादप कोशिका की रसधानी में जल घुलित वर्णक कौन से होते हैं? पादप कोशिका की जो रसधानी होती है, जो वैक्यूल होती है, उसमें जल घुलित वर्णक एंथोसाइनिन होता है, एंथोसाइनिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक प्रारूपी वसा का अणु किसका बना होता है? प्रारूपी वसा का अणु किसका बना होता है? तो आंसर सही होगा इसमें से पहला, एक ग्लिसरॉल अणु और तीन वसा अम्ल अणुओं का। नेक्स्ट, खेत से लाई गई एक पादप कोशिका में विद्यार्थी द्वारा अंत्यावस्था देखी गई। वह अपने शिक्षक से कहता है कि यह कोशिका अंत्यावस्था पर अन्य कोशिकाओं से भिन्न है, इसमें कोशिका प्लेट नहीं बनती और इस कारण इस कोशिका में अन्य विभाजन वाली कोशिकाओं की अपेक्षा अधिक गुणसूत्र हैं। इसका परिणाम क्या होगा? तो इसका परिणाम बहुगुणता होगा, बहुगुणता, पहला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय जलीय प्राणी कौन सा है? राष्ट्रीय जलीय प्राणी, तो भारत की राष्ट्रीय जलीय जंतु नदी की डॉल्फिन है, नदी की डॉल्फिन। या स्तनधारी स्वच्छ व खारे जल दोनों में पाई जाती है। पहला वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट, जंतुओं और पादपों की विलुप्ति का निम्नलिखित में से कौन सा एक सबसे मुख्य कारण है? आंसर सही होगा इसमें से बी, आवास हानि और खंडन। नेक्स्ट, परीक्षणार्थ प्रसंकरण में किसमें एफ वन द्विसंकर मक्खियां शामिल थी? पुनर्योगज प्रकार की संततियों की तुलना में जनक प्रकार की संततियां अधिक उत्पन्न हुई। इसमें संकेत मिलते हैं कि दो जीन संलग्न और एक ही गुणसूत्र पर विद्यमान है। नेक्स्ट, आपके उद्यान में एक पादप श्वसन से होने वाली हानि से बचता है, उसकी जल उपयोग की दक्षता उन्नत है, वह उच्च ताप पर प्रकाश संश्लेषण की उच्च दर को दर्शाता है और उसकी नाइट्रोजन उपयोग की दक्षता उन्नत है। आप इस पादप को निम्नलिखित में से किस एक कार्य की समूह में रखेंगे?
तो आंसर सही होगा इसमें से पहला सी फोर पादप। नेक्स्ट, धूम्रपान करने के कारण प्रधानतया उत्पन्न होने वाले दीर्घकालीन श्वसन विकार का नाम बताइए। तो वात स्फीति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तर्क रूपी तंतु लगते हैं। तर्क रूपी तंतु गुणसूत्र के काइनेटोकोर पर लगते हैं। नेक्स्ट, कायिक कोशिकाओं में समसूत्रण के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण नहीं पाया जाता है? तो आंसर सही होगा सी, सूत्र युग्मन नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट, उल्ब बेधन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो सी वाला, इसे खंड तालु का पता लगाने के लिए प्रयुक्त किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित संरचनाओं में से कौन सी संरचना पक्षी के पंख के समजात है? कौन सी संरचना पक्षी के पंख के समजात है? तो वेल का पंख। और फिर उच्च स्तर कशेरुकियों के प्रतिरक्षा तंत्र स्वकोशिकाओं और गैर कोशिकाओं में भेद कर सकता है। यदि तंत्र का आनुवंशिक अपसामान्यता के कारण यह गुण नष्ट हो जाए और वह स्वकोशिकाओं को नष्ट करने लगे तो इसका परिणाम स्वरूप क्या होगा? आंसर से होगा बी, स्वप्रतिरक्षा विकार। नेक्स्ट, फुफ्फुस धमनी के भीतर रुधिर दाब होता है। फुफ्फुस धमनी के भीतर रुधिर दाब, बी वाला ऑप्शन सही होगा। फुफ्फुस सिरा के भीतर जितना होता है उससे कम। नेक्स्ट, पुष्पी पादपों में बिना निषेचन के बीज बनना निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया है? तो असंग जनन की प्रक्रिया है। नेक्स्ट, जीवाणु वर्गीकृत किए जाते हैं, मोनेरा जगत में किए जाते हैं। नेक्स्ट, वाष्पोत्सर्जन की दर ऊंची होगी तब जब वायुमंडल शुष्क होगा और तापमान ऊंचा होगा। नेक्स्ट, जीवित लघुत्तम अनावृत बीजी पौधा है जैमिया। नेक्स्ट, सी पादपों के अंधेरे वाली प्रतिक्रिया को बनने वाला प्रथम स्थायी उत्पाद।
फास्फोग्लिसरिक एसिड यानी पीजीए होता है। नेक्स्ट, भूक्षरण को रोका जा सकता है। अच्छा पौधा आच्छादन के द्वारा, बी वाला सही होगा। डीएनए अणुओं के शोध के लिए नोबेल पुरस्कार वर्ष मिला उन्नीस सौ बासठ में मिला था। नेक्स्ट, कार्निफर्स और साइकैड्स दोनों के गुण पाए जाते हैं। तो जिंको में पाए जाते हैं। नेक्स्ट, कौन सा प्राथमिक ऊतक 10 वर्षों की द्वितीयक वृद्धि के उपरांत भी बना रहता है? तो जाइलम जड़ों में पाया जाता है और फ्लोएम पत्तियों में पाया जाता है। जाइलम सही होगा इसमें। नेक्स्ट, पराक्सीसोम संबंधित है। तो प्रकाश श्वसन से संबंधित है। नेक्स्ट, व्हिटेकर द्वारा प्रोकैरियोटिक जीवों को किस संघ में रखा गया? तो जो व्हिटेकर थे इन्होंने प्रोकैरियोटिक जीवों को मोनेरा संघ में रखा। चार जोड़े कायाखंड के साथ बलकुट का भ्रूण होता है। 24 घंटे आयु का। नेक्स्ट, मायोकार्डियम से भिन्न कार्डियक पेशी भी रहता एंडोकार्डियम। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा पारिस्थितिक तंत्र के लिए सत्य है? पारिस्थितिक तंत्र के लिए ऊर्जा का प्रवाह एवं खनिज का चक्रण दोनों सत्य हैं। पहला वाला ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट, समसूत्री विभाजन में गुणसूत्री एवं केंद्रकीय विभाजनों की संख्या क्रमशः होती है। एक व एक। फिर अगला है, ग्लोमेरुलर निस्पंदन में समानता नहीं होता है। तो एल्ब्यूमिन नहीं होगा। नेक्स्ट, लार में होता है यह एंजाइम। तो लार में टायलिन नामक एंजाइम पाया जाता है। नेक्स्ट, क्रिएटिन फास्फेट मिलता है पेशी ऊतक में मिलता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथियां आंख की बरौनी से संबंधित हैं? तो जीस ग्रंथियां आंख की बरौनी से संबंधित हैं। अगला, पेशी संकुचन की क्रियात्मक इकाई है सार्कोमेयर होती है। और अंतिम क्वेश्चन है, बायोजेनिक नियम किसने प्रतिपादित किया था? तो ईवी हैकल ने बायोजेनिक नियम प्रतिपादित किया था।